Hello and welcome back to PYQpedia। हम लोग revision through previous year question की सीरीज चला रहे थे, उसमें हमने प्लान किया था कि 75 वीडियोज हम लोग लाएंगे और उसमें UPSC जितनी भी एग्जाम कंडक्ट कराती है उसकी सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चन की एनालिसिस करेंगे। और इसमें अभी तक हम लोगों ने 16 वीडियोज की है, जिसमें हमने पॉलिटी क्वेश्चन किए हैं, then ancient history के क्वेश्चन किए हैं और MEDIEVAL के भी एक पार्ट किए हैं। और this is the second part of MEDIEVAL and this is the 17 video. और uh, थोड़ी सी डिले हुई है but I am going to complete as soon as possible this series. ठीक है, इसकी pdf आपको Telegram channel PYQ_Pedia पे मिल जाएगी। और uh, ठीक है, फिर लेट्स स्टार्ट द सेशन। तो पहला जो आपका क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन इसमें ये है कि एक सुलह ई कुल है, आपने सुना होगा नेम सुलह ई कुल, उसके बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही है। तो सुलह ई कुल का मतलब होता है एब्सोल्यूट पीस, पहला लाइन कह रहा है। दूसरा है it provided for freedom of expression to all religions and school of thought. जितनी भी धर्म है और जितनी भी विचारधारा है उन सबको फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन प्रोवाइड की गई है इन सुलह ई कुल। तीसरा है कि the ideal of Sulh-i Kul was implemented through state policy के थ्रू जो आदर्श है सुलह ई कुल को उसको इम्प्लीमेंट किया जाता था। तो ये तीनों है। दिस इज़ टोटली जो ये लाइन आपको तीनों है वो एनसीईआरटी के एक पैराग्राफ से ली हुई है। सो, अकबर के समय में ये आपको आई थी सुलह ई कुल। सुलह ई कुल जो था वो आपको एक अरेबिक टर्म है, ठीक है। सो सुलह ई कुल जो है वो अरेबिक टर्म है जिसका मतलब होता है पीस विथ ऑल, या you can see से यूनिवर्सल पीस, यूनिवर्सल पीस भी बोल सकते हो या आप इसको एब्सोल्यूट पीस भी बोल सकते हो। नाउ इससे क्या होता था कि जैसे कि इंडिया में डाइवर्स रिलीजन हुआ करती थी, है ना, तो जितने भी अकबर ने इसको प्रपोज किया था कि सब ह्यूमन बीइंग को एक साथ पीसफुली वो रह रह पाए, है ना। So and they have the interfaith tolerance, tolerance एक दूसरे के रिलीजन के प्रति टॉलरेंस हो, है ना, इक्वल ट्रीटमेंट हो, सबका treatment equal treatment for all, कोई भी बिलीव हो, रिगार्डलेस ऑफ रिलीजियस बिलीफ, उसकी पर्टिकुलर पर्सन की रिलीजियस बिलीफ क्या है उसको नज़रअंदाज करते हुए सबके लिए इक्वल ट्रीटमेंट हो, ये इसके लिए सुलह कुल आपको लाया गया था। ठीक है, तो इसमें क्या है, सब धर्म को एक समान देखना है, तो ये दोनों सही है। थर्ड जो है ये स्टेट पॉलिसी के द्वारा इम्प्लीमेंट किए जाते थे। ठीक है, तो दिस इज ऑल्सो राइट। जो सुलह कुल की जो आदर्श है वो स्टेट पॉलिसी स्टेट पॉलिसी जैसी बनाई जाती थी जिससे कि इसमें जो सुलह कुल है, जो एब्सोल्यूट पीस के लिए जो जो चीज़ें चाहिए वो आपको स्टेट उस पॉलिसी के तहत उसको पूरा किया जाता, इम्प्लीमेंट किया जाता। ये तीनों सही है और this is line taken from the NCERT. So the answer is B and this is the cutting of NCERT where it is written that Abul Fazl described the ideal of Sulh-i-Kul, absolute peace, as the cornerstone of enlightened rule. In Sulh-i-Kul, all religions and school of thoughts had freedom of expression, but on condition that they did not undermine the authority of the state or fight among themselves. एक दूसरे से लड़ाई नहीं करनी है और जो स्टेट की अथॉरिटी है उसको अंडरमाइन ना करे। The ideal of Sulh-i-Kul was implemented through the state policies. ये आपको एनसीईआरटी की है।
अगला क्वेश्चन है कि which one of the following pairs of Deccan Sultanate, है ना, दक्कन सल्तनत and their respective region is not correctly match. अब निजाम शाही कहाँ के थे, आपसे पूछा जा रहा है। क्या निजाम शाही बीजापुर के थे, बरीद शाही बीदार के थे, बीदर के थे, कुतुब शाही गोलकोंडा के थे, इमाद शाही बेरार की थी। ठीक है, डेक्कन सल्तनत जो हुआ करते थे उसमें पांच स्टेट बनते थे। जब बहमनी सल्तनत, बहमनी सल्तनत की जब ब्रेक हुई थी तो पांच किंगडम बनी थी, पांच जो है इंडिपेंडेंट स्टेट बनी थी, और उस पांच स्टेट को एक साथ मिला करके हम लोग बोलते थे, क्या बोलते थे, दक्कन सल्तनत। दक्कन सल्तनत में वो पांच स्टेट होते थे। तो उसमें पांच में कौन-कौन थे? बिल्कुल निजाम शाही बीजापुर के नहीं हुआ करते थे। निजाम शाही जो होते थे वो होते थे अहमदनगर, अहमदनगर के निजाम शाही थे, अहमदनगर के निजाम शाही। और बीजापुर के कौन थे उस समय? आदिल शाही और बीजापुर, आदिल शाही, आदिल शाही। Then बरीद शाही बीदर बिल्कुल सही है, बरीद शाही, इमाद शाही बेरार सही है, कुतुब शाही गोलकोंडा ये भी सही है। तो पांच कौन कौन हो गए? निजाम शाही अहमदनगर, आदिल शाही बीजापुर, बरीद शाही बिदार, कुतुब शाही गोलकोंडा और Imad Shahi Berar. You can see this कि अगर जब आपको बहमनी सल्तनत ब्रेक हुई थी तो पांच स्टेट बनी थी जिसको कलेक्टिवली हम लोग दक्कन सल्तनत बोलते हैं। उस दक्कन सल्तनत में हमारा कौन कौन था? आदिल शाही ऑफ बीजापुर, निजाम शाही ऑफ अहमदनगर, है ना, इमाद शाही ऑफ बेरार, कुतुब शाही ऑफ गोलकोंडा और बरीद शाही ऑफ बिदार। ये आपको याद रखना है, this is the Bidar. Okay, अगला क्वेश्चन है कि the notion of kinship projected by the Kushan ruler is best evidence through which one of the following. कह रहा है कि कुषाण जो शासक था, है ना, उसमें आपको कहाँ से हमें ये मिलता है, कहाँ से कुषाण शासकों द्वारा प्रतिपादित बंधुता की धारणा, the notion of kinship projected by the Kushan rulers is best evidence through which of the, कहाँ से हमें ये कुषाण रूलर के बारे में पता चला है, है ना, उसके। तो इसमें क्या है, देयर आइडेंटिफिकेशन विद दिति, वो जो है सो देवताओं के साथ उसको बनाया जाता था, देवताओं से उसको कंपेयर किया जाता था। दूसरा, ग्रांट्स टू रिलीजियस इंस्टीट्यूशन, उसके बारे में हमको पता चलता था कि वो कितना बड़ा है, कितना बड़ा है, ये कैसे पता चलता था कि रिलीजियस इंस्टीट्यूशन को वो दान करते थे। तीसरा क्या है, इंस्क्रिप्शनल पेनिगेरिक्स, इंस्क्रिप्शन पेनिगेरिक्स शिलालेखीय प्रशस्ति से हमें पता चलता है कि वो कितना बड़ा राजा हुआ करते थे, है ना। और दूसरा कॉइन्स और स्कल्पचर से हमें पता चलता है। तो ये आपसे पूछा जा रहा है कि कहाँ से पता चलता है, क्लियर। तो ये आपको एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि the notion of kinship they wish to project are perhaps best evident in their coin and sculpture. तो this is the, this is written. वो अपने आप को डीटीज के साथ, देवता, देवताओं से वो अपना आइडेंटिफिकेशन करते थे, बट मोस्टली जो था वो एनसीईआरटी लिखा हुआ है कि उनकी किंगशिप के बारे में, उनकी किंगशिप के बारे में हमको पता चलता है। कहाँ से पता चलता है? कॉइन एंड स्कल्पचर से, ठीक है। This is also from the NCERT.
ठीक है, clear. The notion of kinship they wish to project are perhaps best evidence in their coin and sculpture. उसके बारे में हमें पता कहाँ से चलता है वो देख लो। देन हमें मिला है क्या, colossal statue of Kushan ruler have been found installed in Srine at Mat, Srine at Mat near Mathura, Srine at Mat near Mathura Uttar Pradesh से मिला है। वो अपने आप को देवपुत्र बोलते थे, है ना, तो ये भी आपको सन ऑफ गॉड, तो ये आपको ध्यान रखना है, आगे भी इसके क्वेश्चन आएंगे, but this is also from the NCERT. अगला क्वेश्चन है कि आठवीं से चौदहवीं सेंचुरी में in the Sanskrit text and inscription which of the following terms were used to Muslim को डिनोट करने के लिए आठवीं से चौदहवीं सेंचुरी के अंत के समय में मुस्लिम को डिनोट संस्कृत टेक्स्ट में, जो संस्कृत की बुक हुआ करती थी, इंस्क्रिप्शन हुआ करती थी, उसमें मुस्लिम को किस वर्ड से आपको रिलेट करते थे, ये आपको द हिंदू में उस समय न्यूज में था इसलिए पूछा गया था। ठीक है, तो संस्कृत टेक्स्ट में उनको कहा जाता था, ठीक है, तुरुस्क, तुरुष्क कहा जाता था, ताजिक भी कहा जाता था, देन आपको पारसिक भी कहा जाता था, और आपको ये तीन चीज़ कही जाती थी। इसके अलावा भी कुछ कहा जाता है, गोड़ू, गोड़ी, तुरक, मातंग, ग्रज, ग्रजांक, है ना, ये सब, म्लेच्छा, ये सब आपको बोला जाता था। This is from the NCERT. जो ये कर्दमक है, कर्दमक है, this is the, this is the dynasty, जो वेस्टर्न क्षत्रपा की एक डायनेस्टी हुआ करती थी, जो वेस्टर्न और सेंट्रल इंडिया में रूल करती थी फर्स्ट टू फोर्थ सेंचुरी के समय में, है ना। और इसके जो फाउंडर थे कर्दम डायनेस्टी, कर्दम, कर्दमक डायनेस्टी के, उसका, उसका नाम था चष्ठना। समझ में आ गया? तो ये एनसीईआरटी में लिखा हुआ था कि संस्कृत टेक्स्ट में मुस्लिम को इन वर्ड, इन नामों से पुकारा जाता था। और भी जो नाम है, गोड़ी, तुरक, मातंग, ग्रजांक, ये आपको सारी चीज़ें लिखी हुई है। क्लियर, समझ में आ गया? So one two three is the answer और this is the line taken from the the Hindu. अगला क्वेश्चन है कि Yashovarman was ruler of which one of the following, किस किंगडम के रूलर थे? तो ये आपको यशोवर्मन जो थे वो कन्नौज स्टेट के रूलर हुआ करते थे। ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, in the revenue administration of Delhi Sultanate the incharge of revenue collection को बोलते थे आमिल। रेवेन्यू कलेक्शन के इंचार्ज को आमिल बोलते थे। दूसरा, the Iqta system of sultans of Delhi was an ancient indigenous institution. Delhi के सुल्तान, सुल्तान जो इक्ता सिस्टम अपनाते थे वो आपको एंशिएंट मतलब पुराने समय में देश में यूज किए जाते थे। So this is the indigenous institution, ये हो गया। तीसरा है the office of Mir Bakshi, Mir Bakshi का office came into existence during the reign of Khalji Sultan of Delhi. ठीक है, खलजी सुल्तान के समय में मीर बख्शी का पद आया था। तो ये आपसे तीन चीज़ें पूछा जा रहा है। पहली चीज़ आपको याद रखना है तो ये आप याद रखिए कि मीर बख्शी जो होते थे वो होते थे head of the military department. Mir Bakshi कौन होते थे? Head of the मिलिट्री डिपार्टमेंट, अब मिलिट्री डिपार्टमेंट के हेड होते थे ये किस समय में? मुगल के समय में। तो दिल्ली के खिलजी सुल्तान के समय में, तो थर्ड तो पहले ही से गलत हो गया। सो दिस, ये दोनों तो ऐसे ऑप्शन चला गया। द फर्स्ट जो होगा वो आमिल हो गया। दिल्ली सल्तनत के समय में रेवेन्यू कलेक्ट जो डायरेक्टली पीजेंट से किया जाता था और लैंड को मेजरमेंट किया जाता था वो किसके हाथ में था? वो था आमिल के हाथ में। सो ये आपको बिल्कुल सही है। देन इसके बाद द इक्ता सिस्टम जो है, iqta system of sultans of Delhi was an ancient indigenous institution. ये आपको बेसिकली जो इक्ता सिस्टम है वो वेस्ट एशिया में इवॉल्व हुआ था, ये यहाँ का नहीं है, हमारा इंडिजिनस नहीं है, ये वेस्ट एशिया में इवॉल्व हुआ था। मतलब पर्शिया वगैरह के समय में जो बाई बाइड डायनेस्टी हुआ करती थी वहाँ पे वो टेंथ टू एलेवेंथ सेंचुरी के समय में इक्ता सिस्टम जो है सो इवॉल्व हुआ था। इंडिया में ये आपको कौन लाया था? मामलुक डायनेस्टी के इल्तुतमिश ने, इल्तुतमिश। तो इंडिजिनस जो है सो इंडिया का ही एंशिएंट इंडिजिनस है, ऐसा ये कहना गलत है। इक्ता सिस्टम में क्या होता है, जो पूरी जो एम्पायर की लैंड है उसको छोटे-छोटे लैंड के टुकड़ों में बांटा जाता है, जिसको हम लोग इक्ता बोलते हैं, और वो किसी पर्टिकुलर पर्सन को दिया जाता था, ऑफिशियल्स को, दैट्स अ इक्तादार। समझ में आ गया? क्लियर? तो ये अब इसमें क्या है, तो ये आपको one only is the answer. अब इसमें आप अगर ये याद रखोगे कि जैसे रिवेन्यू कलेक्शन का जो हेड होते थे दिल्ली सल्तनत में, उसको आमिल बोलते थे। तो गियासुद्दीन बलबन के समय में उन्होंने एक मिलिट्री डिपार्टमेंट बनाई थी जिसका नाम, जिसको बोलते थे दीवाने अर्ज, तो ये याद रखेंगे। और इसके जो हेड होते थे वो बोलते थे अरीजी मामलिक। समझ में आ गया? ठीक है ना। ये आपको पूरी रॉयल आर्मी को मेंटेनेंस करता था। और दाग सिस्टम किसने इंट्रोड्यूस किया था ये अगर आपसे पूछेगा तो वो यू कैन से दैट कि अलाउद्दीन खिलजी ने दाग सिस्टम अनाउंस किया, इंट्रोड्यूस किया था। दाग सिस्टम होता क्या है? तो दाग system it's a just a branding of horses. Clear? तो ये आपको इतना याद रखेंगे इसमें। So one one is the answer, this is the explanation. अगला है कि मियाँ तानसेन के बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है। मियाँ तानसेन के बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है? पहला है कि तानसेन जो टाइटल है वो Mian Tansen was the title given to him, emperor Akbar के द्वारा उनको मियाँ तानसेन को तानसेन की उपाधि दी गई थी। पहला तो ये है। दूसरा है तानसेन ने ध्रुपद ऑन हिंदू गॉड और गॉडेस पे तानसेन ने कंपोज किया था ध्रुपद। तीसरा है Tansen compose songs on his patrons, जो जिनको जो उनको संरक्षक थे, जो राजा, उन पे वो गाना लिखते थे तानसेन। तीसरा ये है। चौथा क्या है, तानसेन बहुत सारे राग का इन्वेंट किया ना। तानसेन की बात में अगर आप बात करें तो तानसेन, तानसेन जो जी जो थे वो आपको राजा रामचंद्र, रामचंद्र, रामचंद्र कहाँ के राजा थे? बांधवगढ़, रेवा, मध्य प्रदेश। तो रामचंद्र के दरबार में ये कोर्ट म्यूजिशियन हुआ करते थे। अब अकबर को जब पता चला कि ये बहुत ज़्यादा टैलेंट है तो उन्होंने एक फरमान भेजा राजा को, किसको? रामचंद्र को, कि भाई आप हमको भेजिए। ये पहले तो नहीं जाना चाहते थे नवरत्न बनने अकबर के यहाँ, बट फिर बाद में ये तैयार हो गए और अकबर ने तानसेन को मियाँ की, मियाँ की टाइटल दिया था। So the title Mian given by the Akbar to Tansen, not a कि तानसेन नहीं टाइटल दिया गया था। सो रॉन्ग पूछ रहा है, so this is the answer. Now Tansen को संगीत सम्राट भी बोला जाता था और तानसेन टाइटल जो है वो इनको किसने दिया था? राजा विक्रमजीत, राजा विक्रमजीत ऑफ ग्वालियर, विक्रमजीत ऑफ ग्वालियर। तीन चार चीज नाम याद आ गया कि राजा रामचंद्र के कोर्ट में पोएट में होते थे, मियाँ टाइटल किसने दिया, तानसेन टाइटल किसने दिया, और अकबर के कोर्ट में कब गया था? 1556 के आसपास में, 1556 में, ये याद रखेंगे। और इनको तानसेन को अकबर ने एक और टाइटल दिया था, कंठभरण वनविलास। तो ये सब याद रखेंगे। बाकी ये तीनों सही है कि हिंदू गॉड्स एंड गॉडेस पे इन्होंने आपको ध्रुपद्स कंपोज किया था, और बाकी ये सब सही है कि जिनके आप अंदर में रहोगे, संरक्षण में रहोगे, उनके पर तो आपको गाना लिखना ही पड़ता है, है ना। तो this is also right. So this is the explanation. अगला क्वेश्चन है कि इसमें कौन से सही है, पूछा जा रहा है कि it was during the reign of Iltutmish that Changez Khan reached the Indus in pursuit of the fugitive Khwarezm princes. Khwarezm princes है ना, ये आपको समझना है कि इल्तुतमिश के रीजन के समय में, इल्तुतमिश के शासनकाल में चंगेज खान जो फ्यूगिटिव ख्वारिज्म युवराज थे, ख्वारिज्म चंगेज खान भगोरे ख्वारिज्म युवराज की खोज में सिंधु नदी तक पहुंचा था। बेसिकली you ask question ये पूछ रहा है कि किसके शासनकाल में चंगेज खान, चंगेज खान सिंधु नदी तक पहुंचा था, ये पूछा जा रहा है आपसे, ठीक है। दूसरा है कि it was during the reign of Muhammad bin Tughlaq that Timur occupied Multan and cross the Indus. Muhammad bin Tughlaq के समय में तैमूर ने मुल्तान को पर अधिकार जमाया था और इंडस को क्रॉस किया था। दूसरा ये है। तीसरा है कि it was during the reign of Devaraya, Devaraya द्वितीय जो विजयनगर एम्पायर के थे उनके समय में वास्को डिगामा केरला कोस्ट पे आए थे, ठीक है। अब आप समझिए, देखिए देवराय टू जो थे वो चौदह सौ बयासी बाईस से लेकर के पच्चीस छब्बीस तक आपको शासन में थे विजयनगर एम्पायर में देवराय टू। लेकिन वास्को डिगामा जो आया था वो चौदह सौ अंठानवे में आया था, ये आप सबको पता है। तो ये तो पहले ही गलत हो गया कि देवराय टू के समय में Vasco da Gama coast of Kerala पे आए थे, 1498 में आए थे, तो थर्ड शुड बी रॉन्ग। अब क्या है, चंगेज खान जो है सो इंडिया पे अटैक किया था इल्तुतमिश के समय में, तो दिस इज टोटली राइट, क्योंकि इल्तुतमिश जो है इंडिया को सेव किया था, क्योंकि इल्तुतमिश ने कहा कि जो ये भगोरे हैं ख्वारिज्म है ना, ख्वारिज्म शाह है ना, उनको ये आपको सपोर्ट करने से रिफ्यूज किया था।
ठीक है, समझ में आ गया। ये भाग के आया था बट इसको आपको सपोर्ट नहीं किया था, तो ये आप इंडिया को इससे बचा लिया, तो ये बिल्कुल सही है। तो फर्स्ट सही है। नाउ आप पूछ रहा है कि it was during the reign of Muhammad bin Tughlaq that Timur occupied Multan and cross the Indus. Muhammad bin Tughlaq का सम-, समय जो था वो उस समय में नहीं, देखिए आप इस बात को याद रखिए कि मोहम्मद शाह थे, मोहम्मद शाह जो 1400 ईस्वी के आसपास थे, उस समय में तुगलक रूलर लास्ट है जहाँ पे तैमूर ने इंडिया पे इन्वेड किया था। तो मोहम्मद बिन तुगलक के समय में तैमूर नहीं इन्वेड किया था, वो आपको कौन थे, मोहम्मद नसरुद्दीन मोहम्मद शाह, जो 1400 ईस्वी के आसपास में थे, उस वो लास्ट तुगलक रूलर थे जिस समय में तैमूर जो है सो इंडिया पे इन्वेड किया था। ठीक है, तो ये भी आपको गलत हो गया। So the answer should be A only, one only. ठीक है, अब एक क्वेश्चन है कि with reference to the medieval India which one of the following is the correct sequence in ascending order in terms of size. आरोही क्रम में पूछ रहा है, साइज बड़ा घटा, बढ़ते क्रम में पूछ रहा है आपसे। ठीक है, देखिए अब इसमें समझिए इस बात को कि देखिए सबसे बड़ा क्या होता है, सूबा। सूबा होता है मतलब जो प्रोविंस को बोलते हैं, जिसके हेड जो होते हैं उसको बोलते थे सूबेदार। सूबा के जो हेड होंगे उसको सूबेदार बोलेंगे, जो भी गवर्नर जिसको बोल सकते हैं। तो स्टेट हो गया, स्टेट से नीचे कौन सा होगा, डिस्ट्रिक्ट, उसको बोलते थे सरकार। सरकार मतलब डिस्ट्रिक्ट। अभी से याद रखिए, राज्य, डिस्ट्रिक्ट, और डिस्ट्रिक्ट को हेड होते थे उसमें दो होते थे, डिस्ट्रिक्ट के हेड में होते थे, एक होते थे फौजदार, क्या होते थे, फौजदार, और एक होते थे अमल गुजार। अभी हम लोग अमल पूछे पढ़े थे थोड़ा देर पहले, तो अमल गुजार, तो अमल गुजार क्या करते थे, ये लैंड की असेसमेंट लेकर के कि कितना लैंड की असेसमेंट करते थे, इसमें कितना उपजाऊ है नहीं है, और लैंड रेवेन्यू को कलेक्ट करते थे। ये कौन करते थे, अमल गुजार। और फौजदार क्या करते थे, लॉ एंड ऑर्डर को देखते थे। तो ये हो गया। देन सरकार, तो डिस्ट्रिक्ट के नीचे क्या होगा, ब्लॉक, मतलब सब district. So you right pargana, उससे छोटा है ना, सब डिस्ट्रिक्ट, सब डिस्ट्रिक्ट। तो इसका जो परगना का हेड होते थे उसको बोलते थे सिकदार। जैसे अभी ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर होता है, है ना, विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर होता है, जब ब्लॉक डेवलपमेंट, तो उस तरह से this is the this the सिक्कदार। ठीक है, और इसके नीचे होती थी विलेज, मतलब आज के समय इसको वो हेड करते थे, विलेज के हेड होते थे उसको बोलते थे मुकद्दम। तो मेडिवल इंडिया में ये बोलते थे। Now I am just want to say कि अभी का समय सोच लो, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक, विलेज, समझ में आ गया। तो सबसे छोटा यूनिट कौन है, सबसे बड़ा यूनिट कौन है, समझ में आ गया। So we can, can we say that कि सबसे छोटा विलेज, फिर परगना, फिर सरकार। तो बढ़ते क्रम में एरिया से पूछ रहा है, तो बढ़ते क्रम में कौन हो गया, इसका छोटा एरिया हो गया, उसके बाद इसका एरिया, इसके बाद इसका, और सबसे बड़ा सूबा। So we can write that यहाँ पे ऑप्शन जो है परगना, सरकार और सूबा है। सो परगना, सरकार और सूबा, so the answer is A. अगर डिसेंडिंग ऑर्डर में पूछता घटते क्रम में, तो आपको सबसे पहले बड़ा वाले को लिखते हैं, समझ में आ गया। तो ये आपको A should be the answer. Clear.
This is the explanation. अगला क्वेश्चन है कि MEDIEVAL इंडिया में, मध्यकालीन भारत में एक टर्म यूज होता था, उसका नाम है फनम। तो फनम किस चीज़ से क्या होता था ये पूछ रहा है, ठीक है ना। देखिए यूरोप एक वर्ड थी यूरोप में चलती थी, उसका नाम था पनम, ठीक है। तो उसको आपको नाम चेंज हो गया है ना, और पनम का मतलब होता था कॉइन, ये यूरोप में होती थी, ठीक है ना। तो वहां से जब इंडिया में आया, साउदर्न इंडिया में, इसको बोलने लगे फनम, clear, which is a coin, gold currency हुआ करती थी, ठीक है ना। और इसमें क्या है, ये आपको बहुत सारी इसमें स्मॉलेस्ट कॉइन होती थी, जीरो पॉइंट थ्री फाइव ग्राम के, जीरो पॉइंट वन फाइव ग्राम के, हाफ रेंज, फुल रेंज, ये सब चीज़ें ये होती थी, है ना। मराठा, मैसूर, कोचिंग, कुर्ग, ये सब जितने ट्रावनकोर, नागापट्टनम जितनी साउथ की थी, ये सब जो है सो आपको फनाम यूज करते थे। तो समझ गए, पनाम यूरोप में यूज होता था कॉइन के लिए, इंडिया में साउथ में, साउथ इंडिया में फनाम यूज करने लगा गोल्ड करेंसी के लिए। So the answer is coin, clear, this is the explanation. अगला क्वेश्चन है कि with reference to the Indian history who of the following were known as, क्या है, कुलाहदारन। कुलाहदारन क्या है भाई, कुलाहदारन? कुलाहदारन क्या होते थे? भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन कुलाहदारन कहलाते थे, ठीक है। तो ये कुलाहदारन जो थे वो आपको देखिए इस्लाम, अब होता क्या था कि जो इस्लाम में जो रिलीजियस क्लास होते थे उसमें बहुत सारे ग्रुप बने हुए थे। तो जैसे उसमें ग्रुप थे, एक थे थियोलॉजियन, थियोलॉजियन हुआ करते थे, फिर एसेटिक होता हुआ करते थे, देन उसी में होते थे सैयद, देन उसमें पीर होते थे, है ना, और फिर उसकी जो डिसिडेंट्स वगैरह होते थे वही सब होते थे। तो अब अगर बात करते हैं हम इसमें, तो ये सारी चीज़ें सारी हुआ करते थे। अब इसमें आपको एक चीज़, एक दो टर्म और आपको याद रखना पड़ेगा। उसमें पहले हम लोग ये बात कर लेते हैं, जो सैयद हुआ करते थे वो आपको पॉइंटेड कैप अपने आ, रखा करते थे, ठीक है ना। तो उसको पॉइंटेड कैप को बोलते थे कुलाह, इसीलिए सैयद को बोलते थे कुलाहदारन। दिल्ली सल्तनत के समय में उसको बोलते थे कुलाहदारन। So the answer is Sayyid, ठीक है ना। और सैयद लोग अपने आप को बोलते थे, क्लेम करते थे कि हम, हम जो हैं प्रॉफिट मोहम्मद जो हैं, प्रॉफिट की आपको डिसेंट है, है ना। प्रॉफिट कैसे डिसेंट है उसकी, उनकी जो बेटी थी जिसका नाम था फातिमा, उसके वंशज हैं, समझ में आ गया। और सैयद को मुस्लिम सोसाइटी में आपको एक स्पेशल रिस्पेक्ट मिलती है, समझ में आ गया। तो सैयद एक पॉइंटेड कैप यूज करते थे, पॉइंटेड कैप पहनते थे, जिसको पॉइंटेड कैप को बोलते थे कुलाह, तो इसीलिए उनको बोलते हैं कुलाह दारन दिल्ली सल्तनत के समय में।
अब इसमें जितनी भी आपको ग्रुप्स बताया है, है ना, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट थियोलॉजियंस हैं, है ना। अब इस थियोलॉजियन में आपको क्या याद रखना है कि थियोलॉजियन जो होगा, जितनी भी जुडिशियल और रिलीजियस ऑफिसेज होती थी किसी किंगडम में, वो आपको हेल्ड करते थे और उसको बोलते थे दस्तार बदन। ये आप याद रखेंगे ये टर्म, दस्तार बंधन और दस्तार बंधन, या उसको बोलते थे टरवान बियरर्स। जैसे उसमें कैप पहनते थे, ठीक है, ठीक है, टरवान वगैरह यूज करते थे, है ना, ऑफिशियल ड्रेस पहनते थे, because they are occupying the judicial religious offices in the kingdom, ठीक है। तो दस्तार उसको बोलते थे दस्तार वंदन, दस्तार वंदन टर्बन वियरर्स होते हैं। और जो कैप यूज करते थे उसको कौन थे? सैयद, ठीक है। So the answer is Sayyid. बाकी आपको एक्सप्लेनेशन में पूरी डिटेल दी हुई है। अगला क्वेश्चन है, कुछ किंग और डायनेस्टी दिए हुए हैं। सो किंग है नानुक, जयशक्ति, नागभट द्वितीय, भोज। तो कुछ तो आपको इसमें पता ही होगा कि इसमें से कौन कितने पेयर सही है। तो अगर हम लोग इसमें बात करें तो पहले हम लोग स्टार्ट किससे करें? हाँ, जयशक्ति का देखते हैं, है ना, Jayashakti, that's a important one. एक हुआ करती थी चंडेल डायनेस्टी, चंडेल डायनेस्टी होती थी, चंडेल डायनेस्टी होती थी। और इसको जो है चंडेल डायनेस्टी किस मतलब बुंदेलखंड के आसपास में होती थी, है ना, बुंदेलखंड में, अभी जो प्रेजेंट मतलब मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश के समय में है। तो Chandel dynasty nine to fourteen century में हुआ करती थी और उसमें बेसिकली वो जो वेसल्स थे वो गुजर प्रतिहार से ही निकले हुए थे और इसके जो फाउंडर थे चंडेल डायनेस्टी के वो थे नन्नुका। तो Nannuka is the founder, then Vakapati. Nannuka के बाद कौन थे? नन्नुका, ये जो आपको चंडेल डायनेस्टी के फाउंडर थे नन्नुका, देन उसके बाद वाकपति, उसके बाद कौन आया? वाकपति, देन उसके बाद जयशक्ति आए थे। तो जयशक्ति जो परमार डायनेस्टी बोल रहे हैं that's a wrong one. Jayashakti जो है सो आपको, आपको चंडेल डायनेस्टी के है, समझ में। और जयशक्ति के बाद आपने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था यशोवर्मन, देन धंगा, धंग, देन विद्याधर, ये सब जो है आपको चंदेल डायनेस्टी के हुआ करते थे। और जो परमार डायनेस्टी थे, परमार डायनेस्टी जो है वो मालवा रीजन में हुआ करते थे, मालवा रीजन में, है ना, ये भी नाइन टू फोर्टीन सेंचुरी के आसपास में होते थे। और इसको अग्निवंश के भी शासक बोला जाता था, अग्निकुल या अग्निवंश के। और जो परमार डायनेस्टी था उसकी फाउंड किसने की था? उपेंद्र कृष्णराज। समझ में आ गया, क्लियर। अब नागभट द्वितीय आप लोगों को पता है कि जो नागभट वन है वो फाउंडर थे आपको प्रतिहार डायनेस्टी को, गुर्जर प्रतिहार को, है ना, समझ में आ गया। तो नाग Nagabhata one, then Vatsaraj, Nagabhata one के बाद वत्सराज, फिर आपको नागभट्ट द्वितीय, फिर भोज वन, फिर महेंद्रपाल। समझ में आ गया? तो ये नागभट्ट द्वितीय जो है वो गुर्जर प्रतिहार का, तो this is also right. So one and three is the right. और भोज भी आपने देख लिया कि भोज वन जो है, महेंद्रपाल जो है, ये आपको गुर्जर प्रतिहार के हैं। So the answer is only two pairs, सिर्फ नन्नुका चंडेल डायनेस्टी और नागभट्ट द्वितीय गुर्जर प्रतिहार के हैं। भोज जो है वो भी आपको किसके हैं? गुर्जर प्रतिहार के हैं। Clear? So only two pairs. बाकी एक्सप्लेनेशन में आपको सारी दी हुई है। अगला क्वेश्चन है कि किसके राज्यकाल में योग वासिष्ठ का निजामुद्दीन पानीपति द्वारा फारसी में अनुवाद किया गया था? योग वशिष्ठ एक बुक है जिसको, है ना, निजामुद्दीन पानीपति ने किसके शासनकाल में पर्सियन में ट्रांसलेट किया था? ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अब योग वशिष्ठ को महारामायण भी बोला जाता था, महारामायण। ठीक है, समझ में आ गया। अब अकबर के मीर बख्शी हुआ करते थे निजामुद्दीन पानीपति, ये अकबर के समय में पर्सियन में इसको ट्रांसलेट किए थे। क्लियर, समझ में आ गया? तो आंसर क्या हो जाएगा? अकबर। ठीक है, और इसके बारे में बाकी जो डिटेल्स है वो आपको मिल जाएंगी, जो ये आपको दी हुई है पूरी योग वशिष्ठ में किस किसके किसके बारे में लिखा हुआ है, वो सारी चीज़ें आप इसमें देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि who among the following rulers of medieval Gujarat surrender Diu to पुर्तगाली। MEDIEVAL इंडिया का गुजरात, MEDIEVAL गुजरात का कौन सा रूलर ऐसा था जो दीव को पुर्तगाली को सरेंडर कर दिया था? ये आपसे पूछा जा रहा है। जब पुर्तगाली जब नहीं आए थे इंडिया में, है ना, तो दमन और दीव जो होगा वो गुजरात, सल्तनत ऑफ गुजरात के पार्ट हुआ करते थे। सल्तनत ऑफ गुजरात के पार्ट हुआ करते थे कौन कौन? दमन एंड दीव। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। दोनों दमन और दीव को सेपरेट करता है गल्फ ऑफ खंभात। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। जब आपको पुर्तगाली आए थे, ठीक है ना, तो हुमायूं से उनको, जो सेकंड मुगल एम्पायर हमारे हुआ करते थे हुमायूं, उनसे उनको खतरा था, ठीक है ना। तो वो क्या किए, सुल्तान गुजरात के जो थे बहादुर शाह, बहादुर शाह, इन्होंने सोचा कि हम एक काम करते हैं कि हुमायूं से हमको खतरा है तो हम एक काम करते हैं पुर्तगाली के साथ में संधि बना लेते हैं। क्लियर, समझ में आ गया? तो पुर्तगाली से संधि बनाते हैं, तो किसने सरेंडर किया था? बहादुर शाह ने। तो 1534 में, 1534 में आपको बहादुर शाह ने क्या किया था, एक बना कर किया था साइन ट्रीटी ऑफ बेसिन, और वहां पे इन्होंने दीव को पुर्तगाली को दे दिया था।
समझ में आ गया? और भी कुछ कुछ दिया था, वशाई, ठीक है ना, वशाई ये आइलैंड है, है ना, जो अभी मुंबई का पार्ट बनता है, ठीक है ना। और बाद में इन्होंने तो दीव तो ले लिया, बाद में 1559 में पुर्तगाली ने दमन भी ले लिया, साहस है, दमन भी इससे ले लिया। तो ये आपको ट्रीटी ऑफ बेसिन वगैरह याद रखेंगे। अब दमन दीव तो आप समझ रहे हो, फिर नगर हवेली के बारे में कुछ बताइए कि सर दादरा नगर हवेली की बात जो है, सो दादरा क्या है कि नगर हवेली। नगर हवेली जो हुआ करती थी वो राजपूत रूलर से मराठा में गई मिड एटीन सेंचुरी में, और बाद में 1783 में नगर हवेली भी ट्रांसफर हो गई पुर्तगाली को, पोर्तुगीज को। ये आपको 1783 में चला गया, ठीक है ना। ये एक मराठा ने एक शिप को डिस्ट्रॉय कर दिया था, उसके कंपनसेशन में आपको मराठा ने राजपूत लोग, राजपूत लोग मराठा को दिया था, मराठा ने एक शिप को डिस्ट्रॉय कर दिया था, उसके कंपनसेशन में 1783 में ये पुर्तगाली को दे दिए। समझ में आ गया। और बाद में 1785 ईस्वी में दादरा भी पुर्तगाली ने एक्वायर कर लिया। तो अगर आपसे पूछेगा क्रोनोलॉजी तो आप क्या बोलोगे, सर पहले दीव को किया था, दीव के बाद दमन को, दमन के बाद नगर हवेली, नगर हवेली के बाद दादरा को। तो ये क्रोनोलॉजी तो आप याद रख ही सकते हैं। 1961 में होती है क्या, ऑपरेशन विजय, वहाँ पे गोवा दमन दीव है ना, इसको आपको दमन एंड दीव को और यूनिट, गोवा को यूनिट टेरिटरी बना दिया जाता है, ऑपरेशन विजय। 1987 में क्या होता है, गोवा को स्टेटहुड मिल जाती है और दमन दीव सेपरेट यूटी बन जाता है। 2019 में आपको पता होगा कि दादरा नगर हवेली दमन दीव को मर्ज करके एक सिंगल यूटी बना दी गई हुई है। ये पूरी आपको दमन दीव दादरा नगर हवेली की हिस्ट्री है। चारों के चारों आपको पुर्तगाली के अंदर में थे, बट दो तो दमन और दीव बहादुर शाह ने दिया थे, और उसके बाद एक मराठा ने, और एक फिर एक्वायर किया 1785 में। इतना याद रखेंगे तो आपका काम चला जाएगा, बाकी आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन में दी हुई है। अगला क्वेश्चन ये है कि संत निम्बार्क है वाज ए कंटेम्प्रेरी, अकबर के कंटेम्प्रेरी है, और संत कबीर जो होता है वो थे वो greatly influence by Sheikh Ahmad Sirhindi से, सिरहिंदी से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे। ये दोनों कुछ दोनों चीज़ पूछ रहा है, पूछ रहा है कि इसमें से कौन-कौन सही है। तो निम्बार्क जो थे, है ना, निम्बार्क किसके किसके चेले थे? रामानुजाचार्य के, रामानुजाचार्य के। और इन्होंने निम्बार्क किसके डिस्पल थे? रामानुजाचार्य का। इन्होंने बनाया था क्या था? द्वैत अद्वैत, ठीक है। और यही इन्होंने स्टार्ट किया था राधा माधव कल्ट। तो ये अराउंड आपको ट्वेंटी सेंचुरी में निम्बार्क ऐसा माना जाता था कि वो जीवित थे, है ना। बट एक चीज़ में याद रखना है कि कुछ लोग इसमें बोलते हैं, मैं आपको इसकी बात कर देता हूँ विकीपीडिया की। कुछ लोग, some peoples are saying that कि सिक्स सेवन सेंचुरी में रहते थे, कहीं पे बोला जा रहा है कि ट्वेल्थ सेंचुरी में, तो it's not clear clear but ये आपको अकबर के कॉन्टेम्प्रेरी नहीं थे।
Then Kabir जो थे वो रामानंद के डिस्पल हुआ करते थे। कबीर के गुरुजी कौन थे? रामानंद, है ना। और ये निर्गुण भक्ति के थे, फिफ्टीन सेंचुरी के आसपास में थे। और जो ये आपको है शेख अहमद सिरहंदी, है ना, ये आपको नक्शबंदी सिलसिला के थे जो सिक्सटीन सेंचुरी के आसपास हुआ करते थे। तो ये इससे इन्फ्लुएंस थे, ऐसी कोई बात नहीं, दोनों की ईस्वी ही अलग थी। रामानंद के शिष्य थे कबीर और निर्गुण भक्ति को कहते थे, और जो शेख अहमद सिरबंदी थे वो इस्लामिक स्कॉलर नक्शबंदी सिलसिला के थे जो सिक्सटीन सेंचुरी में हुआ करते थे। सो नीदर वन और not to is right. अगला क्वेश्चन है कि with reference to the cultural history of medieval India consider the following statement. आपसे कुछ पूछा जा रहा है, इसमें क्या है कि Siddhas Siddhars of Tamil region were monotheistic and condemned idolatry. Tamil क्षेत्र के एक सिद्ध या सित्तर जो थे मोनोथिस्टिक, मतलब एक ईश्वर को मानने वाले थे और मूर्ति पूजा की निंदा करते थे। पहला तो ये है। दूसरा कह रहा है कि Lingayat of Kannada region question the theory of rebirth and rejected the caste hierarchy. जो लिंगायत कन्नड़ रीजन के थे वो कास्ट हायरार्की को रिजेक्ट किया और इन्होंने रीवर्थ होती है इस पे क्वेश्चन किया। क्लियर? ये आपको दोनों आपको दिया हुआ है। Now who is Siddha? सिद्ध उसको बोला जाता है जिसने सिद्धि को प्राप्त किया है। The person who attend siddhi, मतलब सिद्धि मतलब सिद्धि मतलब perfection. They have the supernatural abilities. तो साउथर्न जो इंडिया हुआ करती थी वहां पे आपको सिद्धि के बारे में थे, और सिद्धा जो सिद्धि जो हुआ करते थे वो शिव की वर्शिप करते थे, शिव और शक्ति की। ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है कि they are monotheistic and condemned idolatry, मूर्ति पूजा का विरोध करते थे, तो ये बिल्कुल सही है। और लिंगायत जो होते थे, लिंगायत टर्म्स ही है, उसको बोलते हैं a person who wears a personal linga, और वो किसका है सिंबल? लिंग किसका सिंबल है? शिवा का। समझ में आ गया? और बिल्कुल ये कास्ट हायरार्की के आपको रिजेक्ट किया था, मतलब, और रिवर्थ को क्वेश्चन किया था। तो दोनों का दोनों आपको सही है, so C should be the answer. ठीक है, this is the explanation. अगला क्वेश्चन है कि who among the following has described the medieval Indian postal system as of two kinds, the horse post called uluk and the foot post called dawa. कितना अच्छा क्वेश्चन है और ये एनसीईआरटी से उठाया गया हुआ है। ये किसने ये कहा था कि MEDIEVAL इंडिया में जो पोस्टल सिस्टम के बारे में बताया था कि दो तरह की होती है, एक तो हॉर्स पोस्ट पोस्ट होता है, हॉर्स पोस्ट, एक होता है फुट पे, मतलब एक तो पैदल जा करके पहुंचा रहे हैं और एक हॉर्स पे जाके पहुंचा रहे हैं। तो हॉर्स पोस्ट जो होती थी उसको बोलते थे उलुक, और जो फुट पोस्ट होते हैं उसको बोलते थे दावा। तो आपको मैं बता देता हूं, ये थे हमारे इबन बतूता। इबन बतूता ने ये लिखा है कि इंडिया में पोस्टल सिस्टम दो तरह के होते थे, एक होते थे हॉर्स पोस्ट जिसको बोलते थे उलुक, जहां पे रॉयल हॉर्सेज जो होता था वो आपको हर चार माइल पे, ये भी याद रखिए, हर चार माइल पे रॉयल हॉर्स रखे होते थे। यहाँ से इन्फॉर्मेशन इसको दे दिए, फिर ये चार माइल के बाद ये हॉर्स यहाँ पहुँचा दिया, फिर ये हॉर्स यहाँ पहुँचा दिया, तो हर चार माइल पे हॉर्स हुआ करते थे रॉयल हॉर्सेज, ठीक है, वो पहुँचाते थे। और फुट पोस्ट जो होते थे उसमें क्या होता था, फुट पोस्ट जिसको दवा बोलते थे, उसमें क्या होता था, हर माइल पर तीन स्टेशन हुआ करते थे। पर माइल, ये आपसे पूछा जा सकता है, थ्री स्टेशन, चार माइल पे एक स्टेशन और एक माइल पे तीन स्टेशन हुआ था, पर माइल थ्री स्टेशन होता था। समझ में आ गया? तो ये दवा, so this is the called by the Ibn Battuta, और ये पूरी एनसीईआरटी की ली हुई है। अगला क्वेश्चन है कि which one of the following statement is are correct. इसमें कह रहा है कि Shivaji sent an ambassador to Bombay to negotiate an agreement with the English. Shivaji ने एक एम्बेसडर को बम्बे भेजा था, ठीक है, कि इंग्लिश के साथ, मतलब अंग्रेज के साथ एक किसी एग्रीमेंट पे निगोशिएट करने के लिए। तो पहला तो ये है। दूसरा क्या है, chief motive was to secure English aid against the Siddis of Danda Rajpuri. और ये भेजने का मुख्य जो उद्देश्य था, जहाँ डंडा राजपुरी को जो सिद्धि हुआ करते थे, सिद्धि के विरुद्ध अंग्रेजों की सहायता प्राप्त करना, कि डंडा राजपुरी की सिद्धि के अगेंस्ट हमको अंग्रेज सहायता करे, इसके लिए एम्बेसडर को बम्बे भेजा था। दूसरा ये हो गया। तीसरा ये है, he wanted a supply of grenades, mortars and other ammunition. ये चाहते थे कि अंग्रेज उनको ग्रेनेड्स, मोर्टार्स वगैरह, तोप वगैरह दे, इसके लिए भेजा था। तो ये पूरा आपको समझ में आ गया। तो अब इसमें क्या है, ये बिल्कुल तीनों का तीनों सही है। अब इसमें आपको समझना क्या है कि इनको डंडा राजपुरी, डंडा राजपुरी से उनको लगता था कि ठेत ठेत था, ठीक है ना। तो उनको लगता था कि डंडा राजपुरी के जो सिद्धीज हैं उनसे हमको थ्रेट है, तो इसके लिए इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये चाहते थे कि हमको अंग्रेज की सहायता मिले इनके खिलाफ, हमको वहाँ से आपको मिलिट्री एड कुछ मिले, ग्रेनेड मिले, तोप मिले, गोला बारूद मिले, ये चाहते थे। इसके लिए शिवाजी ने एक एम्बेसडर को भेजा था बॉम्बे कि ब्रिटिश से आप इस बात में निगोशिएट कीजिए और अलायंस कीजिए इस मिलिट्री कैंपेन के लिए। तो ये तीनों का तीनों लाइन सही है, so one two three is right answer, ठीक है, this is the explanation. अगला है कि the famous Hathi Gumpha inscription of Kharavela mention that in the eleventh year of his reign Kharavela destroyed confederacy of Tamil state. उसका नाम था त्रमिर देश संगठम, त्रमिर देश संगठम, त्रमिर त्रामिर देश संगठम Which had long been a source of danger. How old was this confederacy of Tamil? उस समय में ये तमिल कॉन्फेडरेसी कितने समय का ओल्ड था? अब देखो ये किसी को नहीं पता होगा कितने समय ओल्ड होगा, बट ये द हिंदू में दिया हुआ था इसलिए ये क्वेश्चन पूछा हुआ था। इसमें कह रहा है आपको कि हाथी गप्पा इंस्क्रिप्शन में खारवेल ने मेंस किया था कि उसके शासनकाल के ग्यारहवें साल में उन्होंने एक कॉन्फेडरेसी ऑफ तमिल स्टेट जिसको त्रामिरदेश संगठन बोला जाता था उसको उसने डिस्ट्रॉय किया था क्योंकि वो उस पर खतरा था। तो ये उस इंस्क्रिप्शन में क्या लिखा हुआ है और वो कितने साल का था, ये क्वेश्चन है। बट ये क्वेश्चन आप वैसे पढ़ नहीं सकते थे, बट द हिंदू में exactly it is written that the inscription says that Kharavela broke the 113 years old Tamil confederacy. 113 साल पुरानी तमिल कॉन्फेडरेसी को ब्रोक कर दिया। This is written in the Hindu. ठीक है, समझ में आ गया। तमिल जो, जो दमिर थे, जिसको बाद में द्रमिड बोला, फिर द्रविड़ बोला, जो अभी तमिलनाडु में है। हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन जो है वो कहां पे है? पहला चीज याद रखें, उदयगिरी केव्स। उदयगिरी केव्स कहां पे है? भुवनेश्वर। इसको किसने सबसे पहले देखा था? उसका नाम है ए स्टर्लिंग। समझ में आ गया। और कौन सी लैंग्वेज में है? ब्राह्मणी स्क्रिप्ट में है, प्राकृत लैंग्वेज में है। समझ में आ गया ना। इसमें चेदी डायनेस्टी के रूलर्स के बारे में, और वहां पे लिखा हुआ है कि 113 साल पुराना तमिल देश संगठन को इसने ब्रोक किया था क्योंकि इसको लग रहा था कि उससे हमें खतरा है। समझ में आ गया। So this is the answer. अगला क्वेश्चन है कि रायग, रायगज केसरी, रायगज केसरी और दायगज केसरी ये टाइटल है, ये कौन सी डायनेस्टी के राजा को ये दोनों टाइटल दी जाती थी? रायगज केसरी और दायगज केसरी ये जो टाइटल थी वो ककाटिया डायनेस्टी के रूलर्स को मिले जाते थे। तो पहला जो ककाटिया डायनेस्टी के जो रूलर थे उसका नाम था प्रताप रुद्र। प्रताप रुद्र, इनको टाइटल मिला था दायगज केसरी। ठीक है, और ककाटिया डायनेस्टी के जो कॉइन्स होते थे उस पर भी ये टाइटल लिखा हुआ करते थे। और रुद्रमा देवी जो थी इसकी, रुद्रमा देवी ककातिया डायनेस्टी की है ना, उनको मिल, उनको टाइटल मिलती रायगज केसरी। समझ में आ गया। तो इतना याद रखेंगे, Kakatiya dynasty, this is the explanation. अब अगला क्वेश्चन है कि which one of the following was primarily associated Dadni system. Dadni प्रथा किस चीज से रिलेटेड था? अब ददनी सिस्टम जो है किस चीज से रिलेटेड था? टेक्सटाइल प्रोडक्शन से था, वारफेयर से था, पेमेंट ऑफ टू ऑफिशियल से था, या रेवेन्यू कलेक्शन से था। सो ददनी जो था एक तरह से एडवांस मनी दिया जाता था मर्चेंट्स को। जो मर्चेंट टेक्सटाइल प्रोडक्शन में थे उसको एडवांस मनी दिया जाता था, एक तरह का एडवांस मनी हुआ करता था, एडवांस मनी हुआ करता था। So the answer is textile production.
ठीक है ना। और ददनी जो वर्ड है वो पर्शियन वर्ड्स ददन से आया हुआ है, और ददन का पर्शियन वर्ड में मीनिंग होता है एडवांस। मतलब ददनी सिस्टम में क्या होता था कि एडवांस दिया जाता था, कोई बिजनेस डील हुआ तो उसमें मर्चेंट को दिया जाता था आपको ददनी, ददन, एडवांस, ठीक है ना, ठीक है ना। तो दिस इज द आंसर। अगला क्वेश्चन है, क्या है कि मनीग्रामम और नानादेसी मेडिवल इंडिया में क्या होते थे। सो मनीग्रामम ये आपको मेडिवल इंडिया में मर्चेंट गिल्ड को बोला जाता था, तो ये आपको पता होगा, है ना। और नान देसी जो होता था वो गिल्ड ऑफ ट्रेडर्स होते थे, जो अपने आप को एक होयसाल एम्पायर के समय में एक तरह से आपको समझिए कि एक, एक जगह ऑर्गेनाइज करके रखते थे, एक एसोसिएशन बना कर रखते थे, that's a Nandeshi. So you can say that this is the, these are Manigramam और नान देसी जो है guild of Indian merchants, South India में जनरली होते थे मनीग्रामम। अगला है कि मध्यकालीन भारत में महत्तर और पट्ट, पट्टकिल किस चीज़ के लिए यूज होता था। टर्म्स आप एक एक याद रखेंगे। महत्तर और पट्टकल मेडिवल इंडिया में ये एक डिजिग्नेशन हुआ करती थी। विलेज हेडमैन को बोला जाता था महत्तर या पट्टकिल, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा आपको, विलेज हेडमैन को बोला जाता था, विलेज के जो हेड होते थे उसको महत्तर या पट्टकला बोला जाते थे। अगला है मेडिवल इंडिया में कुछ स्टेट है और अभी आज के समय में उसका रीजन क्या है, तो उसमें पूछा जा रहा है कि चंपक, दुर्गर और कुलतु, कुलुत, ठीक है। तो एक चीज़ मैं आपको इसमें बता दूं कि ये भी द हिंदू में था, है ना, कि नाइन्थ सेंचुरी में, नाइन्थ सेंचुरी में बहुत सारे हिल स्टेट बने थे, हिल स्टेट्स, ठीक है। तो उसमें थे, उसमें एक कामरूप भी होते थे, तो कामरूप तो आपको पता है इसलिए पूछा नहीं आपसे, असाम। देन उसमें होते थे उत्कल उड़ीसा में। देन चंपक, जो चंपक होते थे हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पे होते थे? हिमाचल प्रदेश में। Not as in central India, it's a, जितनी भी बात कर रहे हैं हम लोग सब हिमालयन स्टेट की बात कर रहे हैं। देन दुर्गर जो जम्मू में होते थे, बिल्कुल सही है। त्रिग्रत ये जालंधर में होते, तो कुलता ये मालाबार में नहीं होकर के ये होते थे हिमाचल प्रदेश में। समझ में आ गया, क्लियर? तो ये जो है आंसर होंगे टू ओनली। ये these all are the hill states, ये सब नाइन्थ सेंचुरी में आपको ये छोटे छोटे स्टेट की राइज हुई थी, स्मॉल किंगडम्स थे। उसमें चंपक, दुर्गर और कुलतु थे। चुम्पक, चंपक और कुलुत जो है सो हिमाचल प्रदेश के थे और दुर्गर जो है जम्मू के थे। बाकी और कामरूप वगैरह हुआ करते थे शाम में।
अगला क्वेश्चन है कि with reference to the cultural history of India consider the following. अब इसमें बोल रहा है कि white marble ware was used in making Buland Darwaza and Khanqah at Fatehpur Sikri. Fatehpur Sikri में जो खाका बनाया गया है और बुलंद दरवाज़ा बनाने में वाइट मार्बल का यूज किया गया है, पहला ये है। दूसरा है कि red sandstone and marbles were used in making Bara Imambara and Rumi Darwaza at Lucknow. अब सबके डायग्राम फोटो अगर देख लेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा। बड़ा इमामबाड़ा और बड़ा इमामबाड़ा और रूमी दरवाज़ा जो लखनऊ में है उसको बनाने में लाल सैंडस्टोन और मार्बल का यूज किया गया है। अगर मैं आपको ये बताऊं कि बुलंद दरवाज़ा जो फतेहपुर सिकरी में है वो आपको 1602 ईस्वी में बनाया गया था। किसके द्वारा बनाया गया था? अकबर के समय में बनाया गया था, अकबर के द्वारा, और कि विक्ट्री ओवर गुजरात, गुजरात के ऊपर विक्ट्री के लिए बनाया गया था। और ये जो है सो वाइट मार्बल से नहीं, रेड एंड बफ सैंडस्टोन से बनाया गया था। समझ में आ गया। बड़ा इमामबाड़ा, तो ये तो पहले गलत हो गया। बड़ा इमामबाड़ा जो है वो आपको बड़ा इमामबाड़ा ये अवध के नवाब थे आसफुद्दौला, आसफुद्दौला ये सत्रह सौ चौरासी में बनाया था, लखनऊ में है, है ना। इसको असफी मॉस्क भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपको, ये भी जो है आपको ये वुड वगैरह से बनाया गया था, आयरन से बनाया गया था, है ना, और ब्रिक्स से बनाया गया था, ब्रिक्स को यूज करके। This is also wrong. Rumi Darwaza जो है वो भी आपको बनाया गया था ब्रिक्स और इसको लाइम से कोट किया गया था। अब वाइट मार्बल टॉम किसने बनाया था? शेख सलीम चिश्ती के लिए, है ना, अकबर ने वाइट मार्बल टॉम बनाने की बात किया था। सो ये दोनों तो आपका गलत हो गया। So neither one not two is the right. अगला क्वेश्चन है कि with reference to the Mughal India what is are the difference between jagirdar क्या होते थे और जमींदार क्या होते थे। सो सो हु इज जागीरदार, वो चीज, और जमींदार कौन होते थे। अब इसमें क्या है कि एक चीज़ आप समझिए कि what is the इक्ता, हमने बात किया था, जैसे इक्ता होता था वैसे एक चीज़ होती थी जागीर, ठीक है। तो मानसबदार जो होते थे उसको सैलरी की जगह पे, मानसबदार जो होते थे उसको सैलरी की जगह पे आपको जागीर मिलते थे। जैसे इक्ता है वैसे लैंड का टुकड़ा मिलता था, वहाँ से अपना वो रिवेन्यू कलेक्ट करके यूज करते थे, ठीक है ना। अब तो ये जागीर होते थे, तो उसके जो तो जागीरदार जो होते थे, तो ये तो मान लीजिए कि आज आपको रैंक कोई मिला हुआ है मानसब मिला हुआ है तो आपको किसी नोबल पर्सन को मिला हुआ है, ठीक है ना, तो उसके अकॉर्डिंग आपकी जागीरदारी होगी, है ना। तो जागीरदारी जो होती है वो हेरिडेटरी कभी नहीं हो सकती है, वो तो आपको डिपेंड करेगा कि एम्पेरर किस पे रैंक ज़्यादा दे रहे हैं, किसको जागीर ज़्यादा दे रहे हैं, किसको मानसब ज़्यादा दे रहे हैं, है ना। तो लॉयल लॉयल कौन ज़्यादा है, तो उसके अनुसार से वो चेंजेज होती रहती है। आज तुम्हारे पास में ये जागीर है, कल किसी और को दे दी जा सकती है। आज आप इसको एडमिनिस्टर कर रहे हो, रेवेन्यू कलेक्ट कर रहे हो, कल किसी और को हो सकते हैं। लेकिन ज़मींदारी जो होती थी वो आपको रेवेन्यू राइट जो होती थी वो हेरिडेटरी होती थी। समझ में आ गया? तो अब क्वेश्चन जो है क्या है कि land assignment to jagirdar were hereditary and revenue rights of zamindar were not hereditary. तो ये आपका हो गया, जागीरदार का लैंड असाइनमेंट जो होगा वो हेरिडेटरी नहीं है। समझ गए आप, इसमें समझ गए, ठीक है ना। अब क्या है, jagirdar were holders of land assignment in lieu of judicial and police duties, where zamindar were holders of revenue rights without obligation to perform any duty other than the revenue collection. बोला है जागीरदार जो होता है उसको land were holders of land assignment in lieu of judicial and police duties. आपको कोई काम दिया गया है तो जुडिशियल और पुलिस ड्यूटीज को करने के लिए, करने के एवज में आपको ये दिया जाता है, ठीक है। और ज़मींदार जो होता है वो आपको कोई आपको ड्यूटी परफॉर्म नहीं करनी है, है ना, सिर्फ रेवेन्यू कलेक्ट करनी है, ये आपसे बोला जा रहा है। अब यहाँ पे क्या है ना, इसमें ये है कि ज़मींदार जो जुडिशियल पुलिस ड्यूटी जो होगा वो लोकली जो परफॉर्म की जाते थे वो ज़मींदार के द्वारा, और जागीरदार जो हुआ करते थे वो लैंड असाइनमेंट के होल्डर हुए थे, हुआ करते थे in lieu of military service के अगेंस्ट में। अगर मिलिट्री सर्विस दे रहे थे उसके अगेंस्ट में आपको उनको एक जागीर मिला करती थी। दोनों के दोनों गलत है। So the answer is neither one not two. This is the explanation, पूरी आपको एनसीईआरटी की कटिंग है। अगला है कि अष्ट प्रधान क्या थी। अष्ट प्रधान के बारे में क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि अष्ट प्रधान क्या था। सो अष्ट प्रधान जो होगा गुप्ता एडमिनिस्ट्रेशन में था, चोल एडमिनिस्ट्रेशन में था, विजयनगर में था और मराठा एडमिनिस्ट्रेशन में। तो शिवाजी महाराज के समय में अष्ट प्रधान हुआ करते थे, उसको अष्ट प्रधान मंडल ऑफ शिवाजी बोला जाते, बोला, बोला भी जाता था। अब इसमें कौन कौन होते थे? मोरो, त्रिम्बक, पिंगले, ये प्रधान इनको बोला जाता था, है ना। ये क्या करते थे? Running the administration and making arrangement for the conquer, जो भी टेरिटरीज कॉन्क्योर किया जाता था उनकी पूरी अरेंज, अरेंजमेंट करना। देन रामचंद्र नीलकंठ मजुमदार, इनको अमात्य बोलते थे, ये स्टेट के अकाउंट को रखते थे।
Then Annaji Datto, ये सचिव होते थे, रॉयल एडिक्ट्स को प्रिपेयर करते थे। दत्ताजी त्रिम्बक वाकिंस, ये मंत्री हुआ करते थे, कॉरेस्पॉन्डेंस। हम्बीराव मोहिते, ये सेनापति होते थे, आर्मी को ऑर्गेनाइज करते थे। रामचंद्र त्रिम्बक दबीर, ये सुमंत हुआ करते थे, फॉरेन रिलेशन के काम होता था। नीरजी रावजी, नीरजी रावजी न्यायाधीश होते थे, जस्टिस को डिस्पेंस करते थे। और मोरेश्वर पंडित राव, पंडित राव होते थे, ये रिलीजियस मैटर को देखते थे। तो ये अष्ट प्रधान शिवाजी महाराज के थे और इनके नाम आप चाहे तो याद रख सकते हैं, नहीं तो आप एक बार लुक देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अपभ्रंश एक टर्म है, अपभ्रंश जो यूज किए गए हैं, जो मेडेवल संस्कृत के ग्रंथ है उसमें यूज किए गए हैं, तो ये अपभ्रंश क्या है? विकीपीडिया ने में कहा गया है कि ये आपको अपभ्रंश जो यूज है वो जो ग्रामरियंस हैं, जो व्याकरणाचार्य हैं, उन्होंने आपको इसको, इस वर्ड को यूज किया है। अपभ्रंश बोला है कि नॉर्थ इंडिया में जो लैंग्वेज बोली जाती थी, है ना, मॉडर्न अभी आज का जो लैंग्वेज है उससे पहले, उसके स्टार्ट होने से पहले जो लैंग्वेज बोली जाती थी उसको बोलते थे अपभ्रंश। ठीक है, सो आधुनिक भारतीय भाषाओं के early forms of some of the modern Indian language, अभी जो लैंग्वेज है उसके पहले अर्ली फॉर्म्स में जो बोले जाते थे वो। अगला क्वेश्चन है कि नस्तालिक क्या है, नास्तालिक क्या है? तो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि नास्तालिक जो है वो आपको एक पर्शियन स्क्रिप्ट है जो MEDIEVAL इंडिया में यूज हुआ करता था। और आपको मैंने आपको बताया था जब भी एनसीईआरटी पढ़ते हो तो एक एक कीवर्ड्स आप फिगर के नीचे जो लिखा होता है, है ना, उसको भी ध्यान आप दिया करो। तो ये आप देख लो, Persian and Arabic Nastaliq styles cursive and is easy to read, है ना, ये लिखा हुआ है ना, तो ये आपको राइटिंग स्टाइल है। Different kinds of hand writing could make the reading of Persian and Arabic difficult, ये आपको इसमें है पूरी, बाकी आपको डिटेल दी हुई है। अगला क्वेश्चन है कि इसमें से कौन से करेक्टली मैच्ड हैं? गुरु अमरदास मीरी और पीरी, गुरु अर्जुन देव आदि ग्रंथ, गुरु रामदास दाल खालसा, गुरु गोविंद सिंह मंजी। तो ये बताइए इसमें क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले तो 10 जो गुरु हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। Nanak Dev, then Angad, then Guru Amardas, Ramdas, then Arjun Dev, then Hargobind, then Har Rai, then Harkishan, then Tej Bahadur Bahadur और गुरु गोविंद सिंह। उसके बाद कोई नहीं आया है ना, लास्ट गुरु थे ये।
नाउ अमरदास जो है ना, मांझी और पीरी सिस्टम है ना, मेन और वीमेन के लिए एक आपको रिलीजियस मिशन, रिलीजियस मिशन का सिस्टम था for men and women respectively, Manjhi and Piri. तो मांझी और पीरी जो है सो ये आपको गुरु अमरदास का नहीं है, गुरु अमरदास मांझी एंड पीरी, तो मांझी आपको गुरु गोविंद सिंह का है, तो दिस इज रॉन्ग, ठीक है ना। और मीरी और पीरी जो है आपको स्टार्ट किया गया है हरगोबिंद के द्वारा, हरगोबिंद के द्वारा, ठीक है। आदि ग्रंथ जो है वो अर्जुन देव ने 1604 ईस्वी में कंपोज किया था और अर्जुन देव ने ही आपको गोल्डन टेम्पल भी बनाया था, जिसको एग्जीक्यूट अर्जुन देव को ही एग्जीक्यूटेड बाय द जहांगीर। तो अर्जुन देव आदि ग्रंथ, दिस इज राइट। समझ में आ गया। नाउ आपसे अगर कोई पूछेगा कि आनंदपुर साहिब किसने स्थापना किया था, this is, this is the Tej Bahadur. Clear, समझ में आ गया, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर। चलिए, तो गुरुमुखी स्क्रिप्ट किसने किया था? गुरु अंगद ने, ठीक है, गुरुमुखी स्क्रिप्ट। बाकी और आपको एक्सप्लेनेशन है उसमें आप देख लेना। अगला क्वेश्चन है कि after consolidating his power Balban assume the grand title. Balban को कौन सी टाइटल मिली थी? बलबन जो है दिल्ली सल्तनत के आपको आ, बलबन दिल्ली सल्तनत जो है सो बहुत सारे मंगोल इन्वेजन को आपको लड़ा था और उनको टाइटल मिला था जिल्ले लाही, जिल्ले लाही, ठीक है ना। जिल्ले लाही का मतलब होता है शैडो ऑफ गॉड, मतलब ऑन अर्थ, पृथ्वी पे भगवान की परछाई, दैट्स अ जिल्ले लाही। देन कैसरे हिंद किसको मिली थी? आपको पता होगा महात्मा गांधी को मिली थी। दीने लाही क्या था? रिलीजन ऑफ गॉड, या आपको अकबर क्या, मुगल एम्पेरर अकबर की जो रिलीजियस बिलीफ थी की सिस्टम थी वो आपको दीने लाही थी। तूते हिंद किसको बोलते थे? अलाउद्दीन खिलजी ने तूते हिंद जो है सो टाइटल किसको दिया था? अमीर खुसरो को, जिसको पैरट ऑफ इंडिया बोलते थे, ठीक है। ये सारी एक्सप्लेनेशन दी हुई है। अगला क्वेश्चन है कि दिल्ली सल्तनत काल में फवाजिल का मतलब क्या होता था? सल्तनत काल में फवाजिल का मतलब क्या होता है? ये भी एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, एनसीईआरटी नहीं इग्नू में ये आपको लिखा हुआ है, ठीक है ना, कि जो एक्स्ट्रा पेमेंट नोबल को दिए जाते हैं उसको फवाजिल बोलते थे, फाजिल, है ना। Revenue assigned in lieu of salary के अगेंस्ट रेवेन्यू असाइन करना, वो excess amount paid to the exchequer by iqtadars के द्वारा अलग से एक्स्ट्रा इनकम पे करना, illegal exaction extracted from the peasant, किसान से अवैध वसूली को बोलते थे फवाजिल। देखिए अब क्या होता था इसमें, सल्तनत पीरियड में क्या होता था, एक्सेस अमाउंट जो लिया जाता था, है ना, वो आपको, है ना, आ, उसको बोलते थे फौजिल। Excess amount paid to the exchequer by the iqtadars, मतलब आपको सेंट्रलाइजेशन की सिस्टम थी तो आपको जो कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट देना पड़ता था उसको बोलते थे फौजिल।
ठीक है ना। अच्छा, खालिसा लैंड किसको बोलते थे? खालिसा लैंड बोलते थे जो लैंड सुल्तान का खुद का होता था, उससे जो रेवेन्यू आती थी वो पूरे सुल्तान की होती थी, ठीक है। और बाकी तो इक्तादार को इक्ता मिला था, है ना, तो वो आपको पता ही है, इक्ता होल्डर्स, मुक्ति, ये सब आपने पढ़ा होगा। और कुछ पैसा मुक्ति कलेक्टेड, देखो एनसीआर ये आपको लिखा हुआ है, the Muqti collected land revenue from the peasant of his territory and defrayed therefrom his own salary as well as that of his soldier. The demand to send the excess amount to the Diwani Wizarat was symbolic of the tense tense toward centralization. कि जब आपको जो देना है वो तो देना ही रेवेन्यू, उसके बाद आपको गवर्नमेंट अगर चाहिए, गवर्नमेंट इन द सेंस कि जो राजा चाहेंगे तो आपको एक्सेस अमाउंट की भी डिमांड की जा सकती है। तो दिस इज कॉल्ड, उस एक्सेस अमाउंट को बोलते थे फौजिंग, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कुछ, कुछ, अ, स्टेटमेंट्स हैं उसके बारे में बोला कि अहादी वेयर दोज ट्रूपर्स, अहादी कौन कैसे ट्रूपर्स होते थे, ठीक है। तो Ahadi offers their service singly, singly, अ, करते थे, मतलब अकेले अकेले सेवा प्रदान करते थे और, अ, किसी चीफ के में अटैच नहीं हुआ करते थे और उसके ऊपर सीधे एम्पेरर होते थे, है ना। देन अटैच देमसेल्फ टू या मिर्जाओं, मिर्जा से वो अटैच होते थे। ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है ना। ये आपको जो अहादी होते थे, एक पहले तो ट्रूप होते थे, ये तो आपको समझ में आ गया। इसको आपको इंडिविजुअल आपको रिक्रूट किया जाता था, so offer their service singly, ये ग्रुप में नहीं होते थे। और इनको जो है इनके एक ऑफिसर होते थे, है ना, तो उनके कमांड में ये होते थे, ठीक है ना। तो ये किसी चीफ के नहीं होते थे, एक ऑफिसर्स होते थे, उनके कमांड में होते थे, है ना। सो अटैच देमसेल्फ टू, मिर्जाओं से खुद को जोड़ लिया, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। So offered their service singly, did not attach themselves to any chief, है ना। इसका अपना जो है आपको, आ, मानसबदार ऑफिसर होता था एंड उसका अपना दीवान होता था, अपनी बख्शी होते थे, है ना, सब अपने होते थे। और ये पूरी लॉयल ट्रुप्स हुआ करते थे और सबसे ज़्यादा हाई सैलरी मिलती थी। और had the emperor at their immediate, और उनकी जो है सो इमीडिएट कॉर्नल जो होते थे वो एम्पेरर होते थे। So the answer is 1, 2 and 3, clear. अगला है कि राजा अपनी प्रजा से मुक्त हो गए और वे अपने राजा से। बदायूं ने, बदायूनी ने किसके मरने पे ये बोला था कि राजा, the king was freed from his people and they from their king, मतलब किंग जनता राजा से और राजा जनता से फ्री हो गए। बदायूनी ने किसके लिए बोला था? ये आपको जब मोहम्मद बिन तुगलक की डेथ हुई थी तो आपको ये आपको बदायूनी ने बोला था, क्योंकि उनकी बहुत सारे डिसीजन से जो लोगों की नॉर्मल लाइफ थी वो डिस्टर्ब हो रही थी।
अब इसमें लिस्ट वन लिस्ट टू दिया हुआ है। There are jagirdari system, ryotwari system, mahalwari system, zamindari system. यहाँ बाद में भी देखेंगे, बट अभी आया है क्वेश्चन तो देख लेते हैं थोड़ा सा। इसमें जागीरदारी में क्या होता है, रैयतवारी में क्या होता है, महलवारी में क्या होता है और जमींदारी में क्या होता है, है ना, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। So land allotted to big feudal lord landlords, ये क्या होगा? Land allotted to big feudal lords, land allotted to revenue farmers, revenue farmers को for rent collectors, then revenue settlement made at village level पे रिवेन्यू की सेटलमेंट होगी, उसको क्या बोलेंगे भाई? Revenue settlement at village level क्या बोलेंगे इसको? किसान के लेवल पे होगा तो उसको क्या बोलेंगे? किसान के लेवल पे होंगे तो Mahalwari system, revenue settlement made at village level, Mahalwari system. Then land allotted to each peasant which there are, ये तो पता ही है आपको, रैयतवारी, किसान से रैयत मतलब किसान से डायरेक्ट लेंगे, ये भी सही है। सो डी का थ्री, डी का थ्री, तो so this would be the answer. D का थ्री, सी का two. Land allotted to the revenue farmers, land to each peasant, revenue farmers for rent collection, okay, zamindari system और land big feudal land lords, that's a jagirdari system. So A B should be the answer. This is the explanation. बाकी इसमें भी दिखा हुआ है कि जमींदारी सिस्टम लॉर्ड कॉर्नवालिस ने स्टार्ट किया था, रैयतवारी सिस्टम थॉमस मुनरो ने स्टार्ट किया था, महलवारी सिस्टम विलियम बेंटिक ने किया था, ये बंगाल बिहार उड़ीसा में था। ये पूरी आपको डिटेल दी हुई है, you can see the detail, ठीक है। अब who among the following streamline the Maratha administration, Sambhaji के बाद मराठा एडमिनिस्ट्रेशन को किसने संभाला था, ये आपसे पूछ रहा है। तो अब इसमें ये बालाजी विश्वनाथ थे जो फेमस थे उसके बाद। तो अगर आप इसमें देखेंगे कि संभाजी जो संभाजी जो थे, संभाजी के बाद कौन हुआ था ये पूछ रहा है। तो संभाजी संभाजी के बाद एडमिनिस्ट्रेशन जो मेनली समझाया संभाला था वो आपको बालाजी विश्वनाथ ही थे, ठीक है ना। क्योंकि संभाजी के बाद साहू जी इधर थे, है ना, फिर संभाजी राजा राम थे, है ना, तो राजा राम, तो ये सब जो है सो छोटे छोटे थे, तो बालाजी विश्वनाथ ने ही इसको संभाला था। अगर शिवाजी की फैमिली ट्री आप देखेंगे तो आप यू कैन सी दिस, पूरी छत्रपति शिवाजी, साईबाई, सोयराबाई, उससे आपको एक संभाजी हुआ, देन राजा राम, फिर राजा राम का शिवाजी द्वितीय, साहू जी, पेशवा, तो वो बालाजी विश्वनाथ पे आपको वो ही मेन, उसके बाद जो कॉन्सुलेट किए थे वो आपको एडमिनिस्ट्रेशन को वो संभाजी ने किया, बालाजी विश्वनाथ ने किया था। देन आपसे पूछा रहा है कि इक्ता सिस्टम, जागीर सिस्टम, अमरम सिस्टम, मोकस मोका सिस्टम, ये कहाँ से कैसे कैसे स्टार्ट हुआ। तो जागीर बता दिया था कि नोबेल लोगों को दिया जाता था कि वो जो सर्विस करते थे उसके समय में उसके लिए रेवेन्यू असाइनमेंट दिया जाता था। तो ये दिल्ली सल्तनत के समय में इल्तुतमिश आपको याद होगा, है ना, तो उसके समय में एक, तो वी कैन राइट ए का टू। देन जागीर जो है, जागीर जो है आपका वो मुगल के समय में जागीर इसका नाम हो गया, इक्ता ही जागीर हो गया। और साउथ इंडिया में आ, मराठा में जो मराठा टेरिटरी में जो होता था वो मोकस बोलते थे, मराठा टेरिटरी में मराठा टेरिटरी मोकस बोलते थे। और विजयनगर में इसको अमरम एंड नायंकर बोलते थे, अमरम एंड नायंकर बोलते थे, जो मिलिट्री सर्विस के ल्यू में के बदले में ये आपको दिया जाता था। तो ये आपको याद रखना था। और इसी से नायक नायंकर से जो मिलिट्री चीफ होते थे उसको नायक बोलते थे, है ना। तो सरंजम है ना और मोकस, ये दोनों आपको मराठा टेरिटरी में यूज होते हैं, दोनों जागीर की तरह यूज होते हैं। मतलब ये सारी जो चीज़ें हैं वो किसी सर्विस के बदले में आपको लैंड असाइनमेंट मिल रहा है, रेवेन्यू असाइनमेंट। तो देखिए एक्सप्लेनेशन, आप इसको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि Mongol under Changez Khan invaded India during the reign of. अभी हम लोग पढ़े थे कि मंगोल जो है सो आपको किसके समय में, इल्तुतमिश के समय में किया था, ठीक है ना। तो ये आपको आंसर सी होगा, ये हमने पढ़ा था अभी थोड़ी देर पहले। The motive behind Shahjahan Balkh campaign, Shahjahan के बाल्ख कैंपेन के पीछे मोटिव क्या था, ठीक है ना। जब 1638 ईस्वी में शाहजहाँ ने आपको कंधार को कैप्चर कर लिया था तो उनका क्या था कि जो उनकी एंसेस्ट्रल लैंड थे, पूर्वज की जो लैंड थी, है ना, ट्रांसोक्सियाना, है ना, तो उसको चाहते थे उज्बेक के जगह पे, उज्बेक के पास में था, है ना, तो उसको चाहते थे कि उसको हम हासिल करें, है ना। तो ये उस समय जो है सो आपको शाहजहाँ जो है सो उसके लिए क्या किया था कि बाल्ख एंड फ्रेंडली रूलर्स जो फ्रेंडली रिलेशन बनाया था बाल्ख और बा, बा, बादख्शान से, है ना, जो काबुल के बॉर्डर में था, ठीक है ना, तो उनसे रिलेशन बनाया था। तो they are they want secure a friendly relation ruler in Balkh and Badakhshan which border Kabul. तो this is the answer. ये बाल्ख कैंपेन था। बाल्ख कैंपेन का मतलब कि उनकी जो इच्छा थी, है ना, उज्बेक इन्वेजन की, उसके लिए उन्होंने क्या किया, फ्रेंडली रूलर जो थे बाल्ख और बादख्शान, उसमें उसके साथ फ्रेंडली रिलेशन बनाया था। समझ में आ गया? तो ये आपको ध्यान रखना है। This is the explanation. अगला क्वेश्चन है कि Muhammad bin Tughlaq left Delhi and for two years lived in a camp Swarga Swarg Dwari, ठीक है ना। हुआ क्या था कि दिल्ली में प्लेग हो गई थी और प्लेग में बहुत सारे लोग मर गए थे। तो दिल्ली में प्लेग होने पर तो मोहम्मद बिन तुगलक जो है सो दिल्ली को छोड़ दिए थे और वो एक कैंप में चले गए थे, उसका नाम था स्वर्ग द्वारी, और वहाँ पे वो दो साल तक रहा था। At that time Delhi was ravaged by plague and many people died. बिल्कुल दोनों के दोनों सही है, दोनों एक दूसरे के एक्सप्लेनेशन भी है।
अगला क्वेश्चन है कि Barani, historian Barani refuse to consider the state in India under Delhi Sultan as truly Islamic. Barani जो थे उन्होंने कहा था कि जो इंडिया, इंडिया में जो स्टेट है, है ना, दिल्ली सुल्तान के अंदर में, वो पूरी तरह से इस्लामिक नहीं है। क्यों नहीं है? कि जियाउद्दीन बरानी, बरानी कौन थे? जियाउद्दीन बरानी, इन्होंने कहा था, है ना, ये किसके मतलब कॉन्टेम्प्रेरी थे? मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज शाह तुगलक के, है ना। तो इन्होंने एक बनाया था तारीख, तारीख, तारीख़ फिरोज शाही, तारीख़ फिरोज शाही और फतवाए जहांगीर जहांदरी, है ना। तो इन्होंने क्या कहा था कि, कि मुसलमान जो हैं, मुस्लिम जो इंडिया का जो स्टेट है वो पूरी तरह से इस्लामिक नहीं है। इन्होंने कहा था because majority of the population did not follow Islam, ऐसा नहीं है। Muslim theologist were often disregarded, Muslim theologist को डिसरिगार्ड किया जाता है। Sultan supplemented the Muslim law by framing his own regulation, मतलब जो पूरी इस्लामिक होगी उसमें मुस्लिम रूल ही फॉलो होगा, बट सुल्तान यहाँ पे क्या करते रहते हैं कि अपनी रेगुलेशन बनाते हैं, है ना, मुस्लिम लॉ में सप्लीमेंट, मुस्लिम रूल लॉ के अलावा अपना रूल्स बनाते हैं, इसलिए इसको हम ट्रूली इस्लामिक नहीं बोलेंगे। So C should be the answer. अगला क्वेश्चन है कि Alam Khan, one of those who invited Babur to invade India. Alam Khan ने बाबर को इन्वाइट किया था कि इंडिया पे आके आक्रमण करें, है ना। सो ये पूछ रहा है कि ये कौन थे? An uncle of Ibrahim Lodi and pretender to the throne of Delhi. Ibrahim Lodi के ये थे, अंकल थे, पहला तो ये बोल रहे हैं। इब्राहिम लोदी के भाई थे, दिलावर खान के पिताजी थे, या पंजाब प्रोविंस के हायर ऑफिशियल थे, हुआ disconnected with Ibrahim Lodi treatment. देखो अगर आलम खान ने बुलाया है तो कहीं ना कहीं आलम खान ने बाबर को बुलाया है, कोई ना कोई तो रंजिश रही होगी। सो आलम खान बाबर को बुलाया था, उसने बोला था कि जो ये मेरे अंकल है इब्राहिम लोदी, है ना, जो दिल्ली के गद्दी पे बैठे बैठे हुए हैं, है ना, उनको हटाना है। तो आलम खान और दौलत खान लोदी ये दोनों मिल करके बाबर को बुलाया था और इनके बुलाने पे होती है पहली फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत। और फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत 1526 ईस्वी में जो होती है उसमें इब्राहिम लोदी जो है बाबर को के द्वारा हार जाते हैं। सो इब्राहिम लोदी के जो आलम खान थे वो भतीजे थे, ठीक है ना, अंकल थे। आलम खान इब्राहिम लोदी के अंकल थे और दौलत खान लोदी, ये दोनों मिलकर के बुलाया था। सो कजन नहीं थे, अंकल इब्राहिम लोदी के थे। अगला क्वेश्चन है कि बैटल ऑफ धर्मत किसके किसके बीच में लड़ी गई थी? तो बैटल ऑफ धर्मत ये हमने बहुत बार देखी है, sixty five to six, sixty, sixteen fifty eight to fifty nine में बैटल ऑफ धर्मत लड़ी गई थी। मुगल वार ऑफ सक्सेशन उसको बोलते हैं, मुगल वार ऑफ सक्सेशन, जहाँ पे औरंगजेब है ना वो लड़े थे किसके में, दारा शिकोह, जिसके दारा शिकोह से लड़ना था, पर दारा शिकोह एलाई बना लिए थे किससे, जसवंत सिंह राठौर से। तो जसवंत सिंह राठौर से लड़ाई कर, एलाई बना लिए थे, इसलिए औरंगजेब ने इनसे भी लड़ाई की। सो बैटल ऑफ धर्मत जो है मुगल वॉर ऑफ सक्सेशन बोला जाता है 1658 से 59 में। सो औरंगजेब और Dara Shikoh, we can say that battle of Dharmat. तो ईस्वी भी याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि Narasimha Saluva ended the Sangam dynasty and seized the throne for himself and started the Saluva dynasty. Saluva dynasty, Narasimha Saluva ने संगम डायनेस्टी को खत्म करके सलुवा डायनेस्टी स्टार्ट किया था। पहला तो ये है। दूसरा है Veer Narasimha depose the last Saluva, और लास्ट सलुवा रूलर को वीर नरसिम्हा ने हटा करके और अपना गद्दी बना लिया। वीर नरसिम्हा जो है को सक्सीड किया था उनके भाई कृष्णदेव राय ने, और कृष्णदेव राय जो है सक्सीड किया गया था उसके भाई अच्युत देव राय ने। दो तीन चीज़ें इसमें है। पहला तो है कि संगम डायनेस्टी को ख़त्म करके सुलवा डायनेस्टी स्टार्ट हुई थी, तो आपको याद रखना है पहले थी संगम डायनेस्टी, संगम के बाद कुछ दिन जो है 15-20 साल के लिए सलुवा डायनेस्टी आई थी नरसिम्हा के द्वारा, देन फिर तुलवा डायनेस्टी आई थी और तुलवा के बाद एराविडु डायनेस्टी आई थी। अब इसमें क्या याद रखने हैं कि संगम डायनेस्टी जो है किसने, ठीक है ना, संगम जो है पहली डायनेस्टी है जो विजयनगर एम्पायर पर रूल करती है, और इसकी जो फाउंडर हैं विजयनगर एम्पायर की हरिहर बुक्का थे। अब क्या है, संगम डायनेस्टी को सक्सीड करके नरसिम्हा ने, वीर नरसिम्हा ने सलवा डायनेस्टी बनाती है, ठीक है। सब वीर, उसके बाद वीर सिम्हा ने, उसके बाद थर्ड डायनेस्टी जो आती है वीर नरसिम्हा के बाद वो आती है कौन, तुलवा डायनेस्टी। तुलवा डायनेस्टी जो होती है उसमें आपको वीर नरसिम्हा के बाद, वीर नरसिम्हा के बाद आते हैं Krishnadev Raya, then Achyut Dev Raya, then Ranga, ठीक है। तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है। सो ऑल आर करेक्ट, ये आपको एक्सप्लेनेशन में पूरी दी हुई है, है ना। अगला क्वेश्चन है कि how did the dynasty of Nizam Shahi of Ahmednagar come to an end. अभी हमने पढ़ा था दिल्ली सल्तनत में पांच बहमनी किंगडम के टूटने के बाद दिल्ली सल्तनत के पांच स्टेट, उसमें एक क्या था निजाम शाही ऑफ अहमदनगर। तो ये पूछ रहा है कि निजाम शाही ऑफ अहमदनगर कैसे एंड हुआ। Ahmednagar was annexed into Mughal empire and Hussain Shah was given life imprisonment. Mughal empire के आक्रमण करने के बाद हुआ था क्या, ये आपसे पूछ रहा है। दूसरा है कि Mughal troops destroyed Daulatabad fort and killed Nizamul Mulk of Ahmednagar के निजामुल मुल्क को किल करके दौलताबाद फोर्ट को मुगल ट्रूप्स ने डिस्ट्रॉय कर दिया था। Then Fateh Khan usurped the throne from Nizamul Mulk, है ना, सिंहासन छीन लिया। Malik Ambar was defeated in a battle with Mughal in 1631 and the entire royal family was killed by the Mughal troops. ऐसा कुछ नहीं था। अब अहमदनगर का जो फाउंड किया गया था वो Malik Ahmad of Nizam Shahi dynasty ने 1490 ईस्वी में किया था। इसको 1633 ईस्वी में 1633 में आपको मुगल एम्पायर में मिला लिया गया था शाहजहां के द्वारा, ठीक है। 1633 में तो लास्ट जो मुगल एम्पायर जो निजाम शाही रूलर थे उसका नाम था हुसैन शाह। लास्ट जो थे उसका नाम था हुसैन शाह। समझ में आ गया। उनको ये चार्ज लगाया गया कि आप जो है सो कॉन्स्पायरिंग कर रहे हो मुगल के खिलाफ, आप जालसाजी कर रहे हो, इसके लिए आपको गद्दी तो ले ही रहे हैं और लाइफ इम्प्रिजमेंट दी जाती है, और इससे हो जाती है अहमदनगर डायनेस्टी की एंड। क्लियर।
अगला क्वेश्चन है कि when Raja Wodeyar founded the kingdom of Mysore, who was the ruler of Vijayanagar. जब राजा वोडेयार ने आपको मैसूर किंगडम की स्थापना किया था तो उस समय विजयनगर एम्पायर के कौन हुआ करते थे रूलर? तो विजयनगर एम्प्लॉयमेंट एम्पायर के रूलर होते थे वेंकट द्वितीय। ये विजयनगर एम्पायर के राजा वोडेयार जब किंगडम मैसूर के किंगडम स्थापना करते हैं उस समय विजयनगर एम्पायर के रूलर होते थे वेंकट द्वितीय। ठीक है, okay, so this is all about the, uh, history portion, MEDIEVAL HISTORY। एक और हमारी मेडिवल की होगी and, uh, this is the CSAT portion. CSAT portion में हम लोग अभी कर रहे हैं रैंकिंग सीक्वेंसिंग अरेंजमेंट। सो इसको हम लोग क्वेश्चन को देखते हैं पहले, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या है कि read the information given below and answer the six item that follows. A B C and D are students, they are studying in four different cities P Q R. चार स्टूडेंट है, चार है, कोई ऑर्डर में नहीं है। They are studying in science college, science, art, commerce और इंजीनियरिंग कॉलेज, ठीक है। दो चीज़ें हो गई। Which are situated in four different states, और स्टेट भी अलग है, सिटी भी अलग है, गुजरात, राजस्थान, असम, केरला। तो आपके पास इन्फॉर्मेशन क्या हो गया, चार स्टूडेंट का नाम ए बी सी डी है, सिटीज जो हो गए हैं वो P Q R S T हो गया, साइंस, आर्ट, कॉमर्स, इंजीनियरिंग हो गई, और स्टेट हो गया गुजरात, राजस्थान, असम, केरला। अब इसमें पूछना है, अब इसमें ये आपको दी हुई है और इसको हम लोग देखते हैं कि कैसे क्या इसको सॉल्व कर सकते हैं। So let us start. This is the A B C D, चार बच्चे हैं। अब हम लोग एक तरफ हम लोग तीन चीज़ और है हमारे पास में, सो तीन चीज़ें हम लोग हर में डालेंगे, ठीक है। सो हम लोग ऐसे कर लेते हैं, एक दो तीन, एक दो तीन, क्योंकि इन सब पे तीन तीन चीज़ें होंगी, है ना। कौन सी सिटी होंगी, कौन सी स्टेट होंगी और कौन सी ब्रांच होंगी। अब D is studying in Assam, तो हम लोग एक काम करते हैं, ये पहले वाले में स्टेट फील करते हैं, ठीक है। यहाँ पे तो डी असम में, असम, ठीक है। डी इज स्टडिंग असम, ये खत्म हो गया, D studying Assam. B is studying in city Q, B जो है सो तो मान लेते हैं कि यहाँ पे सिटी है, so B in city Q, ठीक है। और ये ब्रांच हो गई, इंजीनियरिंग है कि आर्ट है कि कॉमर्स है, कौन सी चीज़ें पढ़ रही है, तो ये भी हटा देते हैं। अब हमारे पास में यहाँ पे है A is studying in commerce college, so A in branch कौन से है, कॉमर्स, तो यहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं है। अब हमारा ये है, सो ए स्टडिंग, ये भी ख़त्म हो गया। नाउ अब ये कह रहा है कि science college is located in Kerala, तो यहाँ पे होगा नहीं, ठीक है, और यहाँ पे होगा नहीं साइंस, ये तो समझ में आ गया, क्योंकि यहाँ पे हमारा science college located in Kerala, science, तो ब्रांच में हमारा साइंस होगा और स्टेट में केरला होगा। और arts college located in city S which is in Rajasthan, मतलब Arts college is located in city S which is in Rajasthan. मुझे मतलब हमारे पास तीनों तीन खाली होने चाहिए, तो हम क्या इसको सी को लिख दें, क्योंकि अगर मान लेते हैं यहाँ पे आर्ट्स लिख देंगे तो, तो सिटी क्यू हो जाएगी, यहाँ पे तो कॉमर्स है होगी नहीं। यहाँ पे अगर आर्ट्स लिख दिए, यहाँ पे अगर आर्ट्स लिखते हैं इस पोजीशन पे, तो इसके बाद क्या हो जाएगी, ये राजस्थान हो जाएगा। तो इसका मतलब सी जो होगा राजस्थान, आर्ट्स और एस, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है आपको, तो ये भी आपका ख़त्म हो गया। अब आपके पास में एक इन्फॉर्मेशन है कि साइंस कॉलेज केरला में है, तो ये राजस्थान फिक्स हो गया, यह आसाम हो गया। तो इसका मतलब यहाँ पे अगर मान लीजिए कि यहाँ पे हम लोग केरला लिख दें तो यहाँ पे कॉमर्स है, तो इसका मतलब यहाँ पे हमें केरला यहाँ लिखना पड़ेगा, ठीक है, और यहाँ पे हमें लिखना पड़ेगा केरला साइंस। तब केरला साइंस हो गया। तो अब आप देखिए कि बचा क्या क्या, उसमें आपको ये समझना है। तो अब ये हो गया, हमारी सिटी बच गई दो, तो science college located in Kerala, तो बी और सी तो हमारा पूरा क्लियर हो गया तीनों। अब हमारे पास में ए और डी का है कि ए कौन सी स्टेट होगी। अच्छा, ए केरला, राजस्थान, असम हो गया, तो इसका मतलब ये गुजरात होगा, यहाँ भी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ कॉमर्स, साइंस, आर्ट्स हो गया, तो ये भी इंजीनियरिंग होगा। अब हमारा दिक्कत क्या हो रहा है, सिटी में हो रहा है। सिटी में यहाँ पे पी या आर कुछ भी हो सकता है और यहाँ पे भी पी और आर कुछ भी हो सकता है, मतलब पी और आर में कहीं पे भी कोई हो सकता है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब ये अगर आपने समझ लिया तो क्वेश्चन आपका बन गया, ठीक है। अब इसमें देखिए, पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि ए कहाँ पे पढ़ रहा है, तो ए आपको पढ़ रहा है कहाँ पे, गुजरात में, ख़त्म। दूसरा क्वेश्चन है साइंस कॉलेज कौन सी सिटी में है, तो साइंस कॉलेज कौन सी सिटी में है, क्यू में है। साइंस कॉलेज कौन सी सिटी में है, क्यू में। So just write science city Q में है। इसके बाद क्वेश्चन पूछ रहा है कि सी कहाँ पे स्टडी कर रहा है, तो देखो सी कहाँ स्टडी कर रहा है, C study in science college Rajasthan Gujarat. तो सी के बारे में देखिए क्या है, सी जो है राजस्थान में आर्ट्स पढ़ रहा है और एस सिटी है, राजस्थान में आर्ट्स पढ़ रहा है और एस सिटी है, ठीक है। तो सी स्टडिंग इन राजस्थान। अगला है कि which one of the following statement is correct, कौन सा सही है। So D is not studying R, D R में नहीं है। A is studying in science college, A is studying in Kerala. कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? तो ए केरला में है नहीं, देखिए आप समझिए इसको, ए क्या है, ए आपको गुजरात में है, ए गुजरात में है और बी केरला में है और डी असम में है। तो अब इस क्वेश्चन को अगर देखते हैं आप तो इसमें A is studying in Kerala, तो ये गलत हो गया कि ए केरला में तो है नहीं, ठीक है। और A study in science college, ये भी गलत है क्योंकि केरला में साइंस कॉलेज है। So A is studying in science college, this is also wrong. अब इंजीनियरिंग कॉलेज कहाँ है, let's see.
ये असम में है, इंजीनियरिंग कॉलेज असम में है। So engineering college located in Gujarat, ये भी गलत। So D is not study in city S, this should be the right कि डी पी आर और पी और आर एस सिटी में थी। सो कौन सा सही है? ए सही है। बस ऐसे ही आप एक क्वेश्चन सही हो जाते तो सारी सही हो जाते हैं। Which one of the following statement correct regarding engineering college? Engineering college कहाँ पे है? असम में, अभी हम थोड़ी देर पहले बात किए हैं। और इंजीनियरिंग कॉलेज असम है, वहाँ पे डी पड़ता है। So should there should be the D answer होगा, ठीक है ना, क्योंकि आप डी असम इंजीनियरिंग हमने यहाँ देखा था, डी असम इंजीनियरिंग, ठीक है। So this should be the answer. D studying here. Which one of the following statement is correct? Engineering college located in Assam, बिल्कुल सही है, अभी कितनी बार बात कर चुके हैं। सिटी क्यू सिचुएटेड असम नहीं, डी असम में डी है तो डी में क्या है, पी और आर दोनों है, तो ये गलत हो गया। सो, अच्छा करेक्ट पूछ रहा है तो engineering college located in Assam, यही सही होगा, है ना। So this is all about today's session, है ना, today's videos. So this is the quote of the day that you are stronger than you think. आप जितना सोचते हो उससे ज़्यादा स्ट्रॉन्गर हो। So keep studying. So thank you all for watching. You can get the pdf on Telegram channel. Thank you.